तो अगला टॉपिक देखेंगे हम जो है बलयुग्म, और बलयुग्म के क्या गुणधर्म है, क्या उसकी प्रॉपर्टी है, उसके बारे में देखेंगे। और फिर बलयुग्म क्या प्रभाव डालता है, इसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं कि बलयुग्म क्या है। तो बलयुग्म के बारे में जैसा कि हम जानते हैं, यहाँ पे डिफिनीशन के सहायता से हमने इसको बताने की कोशिश करी है। और इससे पहले हमने जब पिछला टॉपिक हम देख रहे थे तो उसके अंतर्गत हमने जो एक केस देखा था जिसमें दो समांतर बल थे और उनका परिणामी हम ज्ञात कर रहे थे। तो उसके अंतर्गत एक जो केस आया था कि जो जब दो बल होंगे, जब दो समांतर बल होंगे और वे समांतर बल एक दूसरे के विपरीत दिशा में होंगे तो और उनका जो परिमाण होगा, उनका जो मान होगा, वो मान जो है वो बराबर होगा, तो वहाँ पे वे दोनों समांतर बल एक बलयुग्म का निर्माण करते हैं। तो वही चीज़ हम यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बताएंगे। और बलयुग्म का हमने जो डिफिनीशन लिया हुआ है वो बिल्कुल उसी तरीके से है कि किसी भी पिंड पर जब दो समान और विपरीत एक दूसरे से, ये दो जो मान है, ये दोनों बलों का मान जो है वो समान होगा और ये एक दूसरे के विपरीत होंगे, लेकिन इनका इन, ये दोनों समांतर होंगे, तो समान, विपरीत और समांतर, तो ये कुछ दूरी पर कार्य करते हैं तो एक एक बलयुग्म का ये दोनों निर्माण करते हैं। तो यहाँ पे हम इनका नामांकन भी कर देंगे साथ साथ, जैसे कि ये वाला जो बल है बिंदु ए पर जो लग रहा है इसको हम मान लेते हैं कि ये F1 बल है और बिंदु बी पर कार्यरत बल F2 हो गया, और इन दोनों के बीच की जो दूरी है, बिंदु ए से बी के बीच की दूरी, इस दूरी को हम मान लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक की जो ये दूरी है इसको हम मान लेते हैं कि स्मॉल ए, या आप आर से भी दर्शा सकते हैं, कोई भी, हम यहाँ पे ए लेकर के चल रहे हैं। तो ये जो दूरी हो गई बिंदु ए से बिंदु बी के बीच, दोनों बलों के बीच की जो दूरी है, इस, इस दूरी को हम कहते हैं बल युग्म की भुजा, आर्म ऑफ couple. तो यहाँ पे हम नोट भी कर लेंगे कि जो कार्यरत बल हैं, और यहाँ पे एक, आ, एक चीज़ देखिए, जो F1 है और जो F2 है वो दोनों आपस में बराबर हैं, तो बल F1 equal to F2 equal to F, ठीक है। तो ये हमारे बल हो गए, और उनके बीच की दूरी A, और इसको हम कहेंगे बल युग्म की भुजा।
अगर आपसे पूछा जा रहा है एग्जाम में कि आप बलयुग्म से क्या समझते हैं, तो वहाँ पे एक चित्र बनाइए और एक कोई दृढ़ पिंड बना लीजिए, उस पर दो समांतर बलों को एक दूसरे के विपरीत दिशा में और बराबर कार्य करते हुए दर्शाइए, उनको उनका नामांकन करिए, उनके बीच की जो दूरी है उस दूरी को भी आप दर्शाइए। तो इस तरीके से जो आपको नंबर मिलेगा वो थोड़ा अच्छा नंबर मिलेगा। तो ये बल युग्म की जो भुजा हो गई उसको अब देखते हैं कि ये जो जो दोनों बल मिल करके एक बलयुग्म का निर्माण कर रहे हैं, ये क्या प्रभाव डालते हैं। तो इनकी जो टेंडेंसी होती है ये घुमाने की प्रवृत्ति रखते हैं। जैसे कि ये जो पिंड है, इस पिंड को ये घुमाएंगे। अब इसको हम समझने के लिए थोड़ा सा आपको एक हमारे पास एक स्केल है, उसकी सहायता से हम आपको दिखा रहे हैं कि ये कैसे घुमाएंगे। तो यहाँ पे मान लीजिए ये जो स्केल है इसकी सहायता से हम आपको दिखा रहे हैं, ये क्या करेंगे कि इस पिंड को घुमाएंगे। अब देखिए ये कुछ इस तरीके से घुमाएगा, तो जो ये दृढ़ पिंड है वो कुछ इस तरीके से इस दिशा में ऐसे ऐसे घूमेगा। ठीक है, तो इस दिशा में भी घूम सकता है। तो जब इस वाली दिशा में घूमेगा, इसका मतलब जब ये पिंड ऐसे घूमेगा तो ये घड़ी के सुई के दिशा में घूम रहा है। तो अब जब ये घड़ी के सुई के दिशा में घूमेगा तब उसे क्या कहेंगे, और जब ये घड़ी के सुई के विपरीत दिशा में घूमेगा, इसका मतलब है कि ये जो ये जो हम बल लगा रहे हैं वो इस दिशा में न घुमाकर इसको, अगर ये बल कुछ यहाँ पे ऐसे लग रहा होगा और एक जो बल है वो इसके विपरीत लग रहा होगा, तब ये जो पिंड है वो इस दिशा में अगर घूमेगा, तो जब इसकी प्रवृत्ति घूमने की घड़ी के सुई के विपरीत दिशा में होगी तो ये वहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज couple का निर्माण करेगा। तो इसी के आधार पर हम क्या करेंगे कि जो बलयुग्म है इसका हम वर्गीकरण करेंगे। तो यहाँ पे आ, हम इस चीज़ को भी नोट करेंगे कि ये घुमाने की प्रवृत्ति रखता है, तो इसी घुमाने की प्रवृत्ति के आधार पर हम बलयुग्म को विभाजित करेंगे, घड़ी के सुई के दिशा में लगने वाला बलयुग्म और घड़ी के सुई के विपरीत दिशा में लगने वाला, तो क्लॉकवाइज बलयुग्म और एंटी क्लॉकवाइज बलयुग्म। ठीक है, अब ये दोनों वर्गीकरण हो गए। अब हम आगे देखते हैं कि बलयुग्म का जो आघूर्ण है वो क्या होता है। तो बलयुग्म के आघूर्ण को समझने के लिए हम ये वाला जो चित्र है इस चित्र को फिर से हम ले आएंगे नीचे।
और इसी चित्र की सहायता से हम आ, समझेंगे। देखिए यहाँ पे जो ये दो बल कार्य कर रहे हैं इनमें से किसी एक बल को हम ले लेंगे। हम चूँकि जानते हैं कि जो ये बल F1 है और ये जो बल F2 है, ये दोनों बल आपस में बराबर हैं, तो यहाँ पे देखिए इसको हम लिख सकते हैं F1 बराबर F और F2 बराबर F। ये दोनों बल चूँकि बराबर हैं, इनमें से किसी भी एक बल को हम उठाएंगे तो हम मान लेते हैं यहाँ पे लेंगे बल F1 को लिए, तो F1 बल, F1 बल, तो इसका मान हमको F1 हो गया। और जो इनके बीच की दूरी है वो दूरी हम ले लेंगे, तो हमको मिलेगा इसकी सहायता से आघूर्ण। और चूंकि हम जानते हैं कि आघूर्ण बराबर जो सूत्र होता है वो बल इंटू लंबवत दूरी होता है, तो आघूर्ण बराबर बल गुणा लंबवत दूरी, ये कैसी होगी दूरी, लंबवत, ठीक है। तो यहाँ पे बल हम ले लेते हैं, मान लीजिए F1 एक बल, और लंबवत दूरी हमारा जो होगा वो A होगा। तो ये हमारा आघूर्ण बराबर जो सूत्र आएगा वो आएगा बल युग्म का आघूर्ण F1 into A. अब हम इसका जो मात्रक है वो लिखना चाहें तो मात्रक भी लिखेंगे यहाँ पे। देखिए हम मुख्यतः तीन जो प्रचलित मा, मात्रक हैं उनको लेकर के चलेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे CGS, MKS में, और MKS का ही आधुनिक रूप जो होता है वो SI। तो हम नीचे से लेकर के चल रहे हैं। सबसे पहले जो SI है तो बल को हम मापेंगे न्यूटन में, तो न्यूटन, और दूरी जो है वो मीटर में, तो न्यूटन इंटू मीटर। MKS में जब हम जाएंगे तो MKS में क्या होगा, तो मीटर किलोग्राम, तो एक किग्रा हो जाएगा, किग्रा इंटू मीटर। और जब हम CGS प्रणाली में लेकर के चलेंगे तो वहाँ पे हम आ, इसको किलोग्राम की जगह ग्राम लिखेंगे और आ, मीटर की जगह हम लेंगे सेंटीमीटर। तो ये हमारा बलयुग्म के आघूर्ण का आ, जो मात्रक है वो हो गया तीनों प्रणालियों में, ठीक है। अब हम बलयुग्म का जो गुणधर्म है उसको देखते हैं कि आखिर जो इसके जो प्रॉपर्टी है, गुणधर्म अर्थात जो प्रॉपर्टी है वो क्या है।
तो इसमें जैसे कि बलयुग्म का जो आघूर्ण होता है वह एक सदिश राशि होती है। सदिश राशि से हमारा तात्पर्य है कि उसका हमको परिमाण होना चाहिए पता और उसकी दिशा होनी चाहिए। तो जब परिमाण और दिशा दोनों है तो हम उसे कहेंगे सदिश राशि। परिमाण का मतलब है कि बलयुग्म का जो आघूर्ण हम निकालेंगे उसमें उसका कुछ एक स्पेसिफिक मान होगा, तो ठीक है, परिमाण वाला कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। दिशा, दिशा वो घड़ी के सुई के दिशा में घुमा रहा है कि घड़ी के सुई के विपरीत दिशा में घुमाने की प्रवृत्ति रख रहा है, तो इस हिसाब से हमारे पास दिशा भी है, तो हम कह सकते हैं कि जो बलयुग्म है वो सदिश राशि है। उसके बाद हम अगला पॉइंट देखते हैं कि बलयुग्म को एक बल से विस्थापित नहीं किया जा सकता क्योंकि बलयुग्म के परिणामी का मान सदैव शून्य होता है। तो बलयुग्म का जो परिणामी होता है वो जीरो होता है। हमने इसे पिछला वाला जो वीडियो है उसमें भी बताया है। तो यहाँ पे अगर हम इस चित्र की सहायता से समझने की कोशिश करें तो जैसे कि ये जो दोनों बल हैं, देखिए बल F1 और जो बल F2 है, ये दोनों बल आपस में बराबर हैं। तो जब दोनों बल आपस में बराबर हैं और एक दूसरे के विपरीत हैं, तो जब चूंकि विपरीत दिशा में बल रहते हैं तो वहाँ पे परिणामी के लिए हम क्या करते हैं, उनको हम एक दिशा वाले को जोड़ते हैं, विपरीत दिशा वाले को घटाते हैं। तो मान लीजिए ऊपर वाला भी दस है, नीचे वाला, तो जब घटाएंगे तो हमारा परिणामी कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो जब परिणामी का मान ही जीरो है तो हम आ, उसी को कह रहे हैं कि जो बलयुग्म के बल हैं उनको हम विस्थापित नहीं, उनको हटा करके अगर हम चाहें कि कोई एक बल लगा दें तो वो नहीं संभव है, क्योंकि उनका परिणामी जो है वो क्या होता है, वो जीरो होता है। तो यही चीज़ यहाँ पे समझ कहने की कोशिश कर रहा है। तीसरे पॉइंट के अंतर्गत हम आ, यहाँ पे जो नोट किए हैं कि बलयुग्म के दोनों बलों के आघूर्णों का बीजगणितीय योग इसके आघूर्ण के बराबर होता है। इसका क्या मतलब है, इसको अगर हम यहाँ पे चित्र की सहायता से समझने की कोशिश करें तो देखिए हम आपको बता रहे हैं, ये जो हमने वहाँ पे चित्र लिया था, इसी चित्र की सहायता से हम इसको समझेंगे कि इस कथन में क्या कह रहा है कि बलयुग्म के दोनों बलों का आघूर्ण। तो हम सबसे पहले यहाँ पे दोनों बलों का बारी बारी से हम आघूर्ण निकालेंगे। तो मान लेते हैं कि इस रेखाखंड ए बी पर कहीं एक बिंदु ओ है, तो मान लेते हैं वो बिंदु ओ यहाँ है, इसको यहाँ पे नामांकित कर देंगे, ये ओ बिंदु हो गया। अब इसी ओ बिंदु के सापेक्ष हम आघूर्ण लेंगे, तो इसको नोट करेंगे कि बिंदु ओ के सापेक्ष, इसको यहाँ पे नोट करेंगे, बिंदु ओ के सापेक्ष आघूर्ण लेने पर तो यहाँ पे हमारे पास जो दो बल हैं F1 और F2, इनका हम अलग-अलग आघूर्ण निकालेंगे। तो बल F1 का आघूर्ण ये होगा बल गुणे लंबवत दूरी। यहाँ पे जो लंबवत दूरी है देखिए, ये बिंदु A से एक दूरी ये हो जाएगी हमारी, और एक दूरी जो है हमारी वो O से बिंदु B हो जाएगी इस बल F2 के लिए। तो F1 का आघूर्ण होगा, चूँकि हम जानते हैं कि आघूर्ण बराबर होता है बल गुणे लंबवत दूरी, तो F1 का आघूर्ण बराबर होगा बल F1 गुणा लंबवत दूरी AO। उसी तरीके से बल F2 का आघूर्ण ये होगा F2 गुणा ये लंबवत दूरी BO, BO हो गया। अब इन दोनों का हम यहाँ पे जो चिन्ह है उसका भी हम ध्यान रखेंगे। तो चिन्ह हमको यहाँ पे क्या मिल रहा है देखेंगे, इस बिंदु O के सापेक्ष देखेंगे तो ये जो बल है इसको जब हम इस तरीके से लेकर के चलेंगे तो ये घड़ी के सुई के दिशा में चल रहा है, तो इसको हम लेंगे ऋणात्मक, तो ये हमारा होगा ऋणात्मक। और दूसरा जो बल है हमारा वो बल देखेंगे ऋणात्मक। अब इन दोनों बलों का हम क्या करेंगे कि योग कर देंगे, बीजगणितीय योग करेंगे। तो बीजगणितीय योग जब करेंगे तो चिन्ह के साथ हम यहाँ पे चीज़ें जो हैं उनको नोट करेंगे। तो minus F one into A O minus F two into B O, ये हमारा समीकरण वन हो गया। अब इसके बाद हम आ, जो जैसा थ्योरम में कह रहा है यहाँ पे कि बल युग्म के दोनों बलों का आघूर्ण तो हमने निकाल लिया, अब उसका बीजगणितीय योग भी हमने कर लिया। इसके बाद इसके आघूर्ण के बराबर होता है, अर्थात जो बलयुग्म का आघूर्ण होगा, तो चूंकि हम जानते हैं कि बलयुग्म का आघूर्ण क्या होता है, बलयुग्म का आघूर्ण होता है कि कोई भी जो दो बल हैं F1 और F2 ये दोनों आपस में बराबर हैं, तो इनमें से एक बल को हम ले लेंगे, अर्थात वो F को ही हम लेंगे। तो बलयुग्म का आघूर्ण बराबर बल गुणा लंबवत दूरी इस केस में जो होगा वो क्या होगा, वो पूरा ए बी होगा। तो ये आ, क्यों हम ए बी ले रहे हैं, क्योंकि हमारा बल एक ये बल हो गया और लंबवत दूरी ये हो गई, तो बलयुग्म हमारा हो गया। यहाँ पे जो चिन्ह हम लेंगे वो चिन्ह ऋणात्मक होगा। अब हम यहाँ पे दोनों को बराबर कर देंगे, क्योंकि जैसा कि थ्योरम में कह रहा है कि बल युग्म के दोनों बलों का आघूर्ण का बीजगणितीय योग उसके आघूर्ण के बराबर होता है। तो जब हम इसको इसके बराबर करेंगे तो चीज़ें देखिए क्या होंगी, समीकरण वन और समीकरण दो को बराबर करने पर हमको मिलेगा, यहाँ पे है minus F into A O minus F two into B O बराबर एफ गुणा ए बी, ये भी माइनस में है। तो यहाँ पे चूंकि जो ये एफ वन और एफ टू है ये दोनों आपस में बराबर हैं तो इनको हम एफ के बराबर लिख सकते हैं। तो जब हम इसको एफ के बराबर करेंगे एफ वन को और एफ टू को, तो ये एफ हो गया, तो इसको हम कॉमन कर सकते हैं दोनों में। जब इसको कॉमन लेंगे तो माइनस के साथ चिन्ह के साथ हम इसको कॉमन करेंगे तो ये हमारे पास आएगा माइनस एफ कोष्ठ में ए ओ, ठीक है, और यहाँ पे प्लस बी ओ बराबर होगा ये minus F into A B के। अब देखिए ए ओ प्लस जो बी ओ है उसको हम ए ओ प्लस ए ओ, ये वाला जो दूरी है ए ओ और ये बी ओ, इन दोनों को हम लिख सकते हैं ए बी। तो इसकी जगह पर जो आ जाएगा ए ओ प्लस बी ओ की जगह वो क्या आएगा, वो आएगा। अब इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि minus F into A B बराबर minus F into A B के। तो हमारा जो ये पहला कथन है, सॉरी जो ये कथन है वो सिद्ध हो जाता है कि बराबर होता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब हम अगला देखेंगे कि बलयुग्म का आघूर्ण सदैव स्थिर होता है, क्योंकि यह एक कांस्टेंट वैल्यू होती है, इसको हम इस पॉइंट में नोट किए हैं। तो ये कुछ प्रॉपर्टी हो गई। अब बलयुग्म का प्रभाव क्या होता है किसी भी पिंड पर या वस्तु पर, उसको हम समझने की कोशिश करेंगे कि बलयुग्म क्या प्रभाव डालता है। तो बलयुग्म एक सरल रेखीय गति उत्पन्न नहीं करता, बल्कि यह पिंड में घूर्णन गति उत्पन्न करने की प्रवृत्ति रखता है। चूँकि हम जैसा कि जानते हैं कि जो बलयुग्म है वो किसी पिंड पर जब कार्य करेगा तो उसे घुमाने की प्रवृत्ति रखता है, तो वो जब घूमेगा तो वहाँ पे घूर्णन गति की संभावना होगी। जैसे हमने आपको स्केल की सहायता से भी दिखाने की कोशिश करी कि जो पिंड है वो बिल्कुल ऐसे अगर बलयुग्म लग रहा है तो ये जैसे पेन घूम रहा है ऐसे घूमने की कोशिश करेगा घड़ी के सुई के दिशा में या घड़ी के सुई के विपरीत दिशा में, जैसे बल रहेगा उसी के अकॉर्डिंग वो कार्य करेगा। तो यहाँ पे ये चीज़ है। तो प्रभाव के अंतर्गत हम ये लिख सकते हैं कि घूर्णन गति उत्पन्न करने की प्रवृत्ति रखता है, सरल रेखी एक सरल रेखा के क्रम में वो गति नहीं करता है पिंड। उसके बाद दूसरा पॉइंट है कि बलयुग्म दृढ़ पिंडों को संतुलित स्थिति में बनाए रखता है। यह उत्पन्न हुए आघूर्णों के कारण होता है जो बाह्य बलों तथा आघूर्णों को निष्क्रिय करता है। किसी भी पिंड पर जो भी बाह्य बल आ रहे होंगे उन बाह्य बलों को निष्क्रिय करेगा और पिंड को संतुलन की स्थिति में बना करके रखेगा। तो ये चीज़ यहाँ पे कह रहा है, संतुलन में बनाएगा और जो बाह्य बल आएंगे उसको निष्क्रिय करेगा। जैसे मान लीजिए कि एक कोई पिंड है और इसके अंतर्गत अगर कोई बलयुग्म कार्य कर रहा है।
तो जो भी बाहर से बल आएंगे और इसको विचलित करने की कोशिश करेंगे तो ये इस पिंड को संतुलन की अवस्था में बनाए रखेगा। अब अगला पॉइंट हम देखते हैं कि जिसमें कह रहा है बलयुग्म विभिन्न मशीनों के स्थायित्व तथा कंपन करने के गुण को प्रभावित करता है। खास तौर पर घूर्णन गति कर रहे मशीनों में उत्पन्न असंतुलित बलयुग्मों को जो अवांछनीय कंपन उत्पन्न करते हैं को निष्क्रिय करता है। बलयुग्म जैसे जो भारी भारी मशीनें हैं, अगर आपने वर्कशॉप में देखा होगा, खास तौर से जो मशीन शॉप होता है उसके अंतर्गत जो बहुत बड़े बड़े मशीन होते हैं, वहाँ पे जो मशीनें जब कार्य करती हैं तो बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन उत्पन्न होता है, वहाँ पे कंपन उत्पन्न होता है। तो उन मशीनों को एक स्टेबल स्थिति में बनाए रखने में बलयुग्म जो है वहाँ पे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो जो भी अन्य अवांछित बल होंगे उनको हटाएगा, रिमूव करेगा बलयुग्म जो लगेगा उस मशीन पर, और उसको संतुलन की अवस्था में बनाए रखेगा। तो अगला पॉइंट है कि बलयुग्म किसी संरचना के अवयवों पर लगने पर उसमें बंकन आघूर्ण तथा कर्तन प्रतिबल उत्पन्न करता है। यहाँ पे जो संरचना के अवयव हैं इस पे हम अंडरलाइन करके देखेंगे कि बलयुग्म अगर किसी संरचना के अवयव पर कार्य करेगा तो जैसे यहाँ पे मान लेते हैं कि हमारे पास एक भवन संरचना है, हमारे पास एक भवन है तो उसके विभिन्न अवयव होंगे, जैसे कि उस भवन के अंतर्गत धरन हो गया, उसके बाद दीवार आएगी, छत आएगा, फाउंडेशन आएगा। तो इसमें से हम एक सबसे सिंपल जो बीम है, जो धरन है, उसको हम लेते हैं और समझते हैं यहाँ पे चीज़ों को। तो मान लीजिए कि ये हमारा एक धरन है, तो जब इस पे couple लगेगा तो इसमें बंकन आघूर्ण उत्पन्न होगा, तो ये जो धरन है ये बेंड हो जाएगा। यहाँ पे ये couple अर्थात जो बलयुग्म है उसके कारण ये कुछ इस तरीके से बेंड होने की कोशिश करेगा। और दूसरा है कि कर्तन प्रतिबल उत्पन्न होगा। कर्तन से क्या मतलब है? सीयर। इसका इंग्लिश जो होता है वो होता है सीयर स्ट्रेस कहेंगे इसको। तो सीयर से हमारा जो मतलब है, सीयर को आप आ, कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं कि जो दो तल होंगे वो एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करेंगे। जैसे ये दोनों हथेली है, एक दूसरे के ऊपर स्लाइड कर रही है, तो इस तरीके से जो जो भी स्थितियां बनेंगी वहाँ पे हम कहेंगे उसको कर्तन या सीयर। तो इसको हम अगर दैनिक जीवन में देखना चाहें तो हम जैसे आ, सैलून में जाते हैं और अपना बाल कटवाते हैं ट्रिमर मशीन से, तो जो ट्रिमर मशीन का जो ब्लेड होता है वो दोनों ब्लेडें एक दूसरे के ऊपर सीयर करती हैं। उसी तरीके से अगर आप कैंची से भी कटवाते हैं बाल तो वहाँ पर भी जो कैंची हैं वो एक दूसरे में सीयर करती हुई चलती हैं। उसी तरीके से हम और भी एग्जाम्पल अगर देखना चाहें तो वहाँ पे जैसे हम मान लीजिए सब्जी काटते हैं, तो सब्जी काटते समय जब हम चौक चाकू से सब्जी को चॉप करते हैं तो सब्जी और चाकू के बीच में सीयरिंग होता है। और फिर हम कह सकते हैं कि जब हम कैंची से पेज काट रहे हैं तो वहाँ पे भी जब कटिंग हो रही है तो वहाँ पे भी सीयर कार्य कर रहा है। ऐसे ढेर सारे एग्जाम्पल हैं सीयर के। तो जब बलयुग्म लगेगा तो वहाँ पे भी सीयर उत्पन्न होगा और वो एक दूसरे से सीयर करेंगे। तो यहाँ पे ये कुछ पॉइंट है जिसको आप आ, लिख सकते हैं एग्जाम में अगर आता है तो, चूँकि ये आपको केवल यही पढ़ना है बलयुग्म के अंतर्गत कि बलयुग्म का क्या प्रभाव होता है, बलयुग्म की क्या प्रॉपर्टी है इसको, और बलयुग्म जो है क्या होता है इसको आप, आप बताइए। तो अगर इतना चीज़ें लिखते हैं आप एग्जाम में तो ये काफ़ी ज़्यादा है। चलिए ठीक है, thank you.